सो welcome back. तो गाइज आज का जो वीडियो है ना बहुत ही खास है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यार आज के इस video mein हम सीखने वाले हैं dauni karna, यार यह आखिर होता क्या है। तो ज़रा सा हम इसको पेन की कलर चेंज करते हैं और हम यहाँ पर इसका और भी हम्म, तो और भी हम इसको पतला करते हैं ताकि हमें लिखने में ज़्यादा दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर मैंने कर लिया है, ज़्यादा पतला मैंने नहीं किया है। तो यहाँ पर आज का जो टॉपिक है वह है आपको dauni karna, यह आखिर होता क्या है। तो आपको करना क्या है इस video में, आपको अंत तक देखना है, ठीक है। तो मैं आपको इतना बारीकी से समझाऊंगा ना कि आप ज़िंदगी में कभी भूलोगे नहीं, ठीक है। तो जैसा कि आप सबको पता है कि हमारा फसल कहाँ होता है, तो खेतों में होता है। तो यहाँ पर आसानी से लिखा भी हुआ है कि क्या आपने कभी फसल को खेतों से काटकर खलिहान में लाते देखा है? तो गाइज आप सब में से तो बहुत लोग ऐसे होंगे जो बहुत ही आसानी से देखे होंगे। तो गाइज हमारा जो फसल होता है वह खेत में ही होता है और उसे काट कर एक खलिहान। अब बात आती है यार खलिहान होती क्या है, तो अगर आप शहर वाले हैं तो ज़्यादा नहीं समझ पाएंगे, लेकिन हम खलिहान समझाने का प्रयास करते हैं। या क्या आप कभी ऐसे जगहों को देखे हैं, या आप ऐसे समझिए, आप स्कूल में रहते हैं तो आपके सर साफ सफाई कराते हैं, जी हाँ कराते हैं। तो उसी प्रकार हमारे एक देहातों में होता है कि लोग क्या करते हैं कि एक खेत को ना कुदाली के द्वारा छील कर और उसे लिप दिया जाता है, तो वही आपको खलिहान होता है। तो क्या किया जाता है कि क्या आपने फसल को खेतों में से काट कर खलिहान में लाते देखा है? तो जी हाँ, आप सब में से बहुत लोग होंगे जो देखे होंगे, ठीक है। तो यह बात तो यह तो थी छोटी सी जानकारियाँ। आगे देखिए जानकारियाँ क्या है, आप यहाँ पर देखिए। तो यहाँ पर जानकारियाँ है कि आपने देखा ही होगा कि उन फसलों के डंडियों में क्या लगे होते हैं। जी हाँ दोस्तों, अन्य लगे होते हैं। अब अन्य समझ रहे हैं ना, अन्न आप समझ रहे हैं या नहीं समझ रहे हैं, आप ज़रूर बताइएगा। तो उन जो डंडियाँ होती है, हमारा जो फसल की जो डंडियाँ होती है, जैसे एग्जाम्पल समझिए, आप चना समझ रहे हैं, जी हाँ गाइस चना समझ रहे हैं, मसूर समझ रहे हैं, ये सब में क्या होता है कि अन्न के दाने लगे होते हैं। जैसे आप समझते हैं गेहूं, धान, ये सब के जो डंडियाँ होती है उनमें क्या लगे होते हैं, अन्य लगे होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको यह क्लियर कर दे रहा हूँ कि यह जो डंडिया है यह आपको क्या होता है। तो आप समझ रहे हैं धान, जैसे आप यहाँ पर धान का कोई चीज़ पौधा है तो धान के इधर इधर आप देखते होंगे कि यहाँ पर एक जो सीधा खड़ा होता है तो यही आपको डंडिया होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखने का प्रयास कीजिए कि डंडियों को अन्य के दानों से डंडियों को अन्य के दानों से अलग करने के लिए आप क्या करते हैं, तो क्या किया जाता है? तो सिंपल सी बात है, उसे क्या किया जाता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लिखा किया हुआ है कि पहले उसे धूप में सुखाया जाता है और यदि डंडियों की मात्रा कम हो तो उसे पीटकर अलग किया जाता है। जी हाँ गाइस, उसे क्या कर दिया जाता है कि पहले सुखाया जाता है। और क्यों सुखाया जाता है? अगर वह भीगा रहेगा यानी वह नॉर्मल रहेगा तो उसे थोड़ा सा पीटने में ना दिक्कत होगी और ज़्यादा वह आसानी से अलग नहीं होगा। तो इसलिए क्या किया जाता है, उन अनाजों को पहले धूप में बहुत ही अच्छे से सुखाया जाता है और इसके बाद उसे ना किसी लाठी अगोरा से पीट कर अलग किया जाता है। तो वही आपको क्या कहलाता है, dauni karna. और गाइज अगर दौनी की मात्रा ज़्यादा हो जाएगी तो क्या किया जाता है कि बैलों के सहायता से ना उसको यहाँ पर अलग कर दिया जाता है। तो dauni karna हम किसको कहेंगे? तो बस आपको सिंपल सा बात भेजा में घुसा लेनी है कि गाइज हमारा जो डंडिया होती है अनाजों को अगर कम रहेगी तो उसे हम पीट कर तो अलग कर ही लेंगे, लेकिन अगर ज़्यादा हो जाएगी तो हम पीट कर अलग नहीं करेंगे, तो उसे हम बैलों की सहायता से अलग करते हैं। तो यहाँ पर dauni karna हम किसको कहेंगे? तो डंडिया जो होती है उसमें कर जो दाने होते हैं उसको हम पीट कर अलग करना गाइज कहलाता है आपको क्या, dauni karna. यानी सिंपल सा समझे हम तो dauni karna किसको कहेंगे कि बैलों अथवा हाथों के जरिए उसको पीट कर अलग करना कहलाता है आपको dauni karna. तो dauni karna आपको समझ आई कि नहीं आई? समझ आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलता है आपका भाई और एक नए वीडियो के साथ, तो बने रहना और जुड़े रहना, ठीक है। तो dauni karna का आप परिभाषा यहाँ पर लिख सकते हैं। चलिए बने रहिए, जुड़े रहिए। Best of luck, bye bye, take care.